हेलो वेवर स्वागत आपका हमारे चैनल रियल हेल्थ केर में आज हमले बात करने वाले हैं कि क्या बिना प्रेगनेंट हुए ब्रेश से मिल्क प्रोड्यूस हो सकता है अक्सर लड़कियों का या लड़कों का ये सवाल रहता है सेक्स के दोरां ऐसी फैंटेसी आम होती है और ये सवाल उन महिलाओ का भी रहता है जो निव बॉन बेबी को एड़ूप्ट करती है और उसे अपना दूद पिलाना चाहती है तो इस वीडियो में बीना प्रेग्डेंट हुए प्रेश्ट मिल्क प्रोड्यूस होने की पॉस्पिलिटीज पर बात करेंगे और मिल्क प्रोड्यूस होने के रियल प्रोसिजर पर भी डीटेल में बात करेंगे तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जलू देखेगा ताकि फुल बडियो देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिरेक्ट टॉपिक पर आते हैं कि अब बीना प्रेग्नेंट हुए ब्रेस्ट फीडिंग करवा सकते हैं या मिल्क प्रोड्यूस कर सकते हैं तो इसका जबाब है हाँ ऐसा करना बिल्कुल पॉस बनने के पूरे प्रेस्ट को किसी और वीडियो में हम लोग डिटेल में जानेंगे वन्ना यह वीडियो बहुत जादा लंभी हो जाएगी लेकिन आप सॉट में जान लेजिए कि लैक्टेशन यानी मिल्क बनना हर्मोन के चेंज़िस के कारण होता है प्रेग्नेंशी के हर्मोन कम हो जाता है और जब बढ़े हुए हर्मोन का अस्तर नीचे गिरता है यानि कम होता है तो प्रोलेक्टिन हर्मोन responsible होता है दूद बनाने के लिए प्रोलेक्टिन हर्मोन के कारण ही दूद बनना सुरू होता है तो लड़किया इन तरीकों से बिने प्रेगनेट हुए milk produce कर सकती है फ़स्ट हार्मोन ठेरेपी जो हार्मोन प्रेगनेशी के दौरान दूद बनाते हैं वही हार्मोन के लेबल को हाई करके एक फीमिल को दिया जाता है और उनकी बोड़ी को यह यकी दिलवाया जाता है कि फीमिल प्रेगनेट है एक महिला में अपने ब्रेस्ट को पंप करना स्टार्ट करना होगा और निपल को उतिजित करना होगा ऐसे करने से प्रोलेक्टिन हर्मोन का लेवल आपकी बोडी में हाई होने लगता है और दूद बनने के प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है शुरू में आपको एक दिन में तीन बार अपन से 20 मिनट तक पंपिंग करना होगा वह साथ ही निपल को उतिजित करना भी जारी रखे पंपिंग की इस प्रोसेस को दूद पिलाने के दौरान भी जारी रख सकते हैं सेकेंड अगर आपके पास टाइम कम है आपको जल्दी दूद चाहिए तो आपकी हेल्थ केर प्रोफेशन आपको अपने उत्यजित करना होगा इस प्रोसेस कंटिनू हर दिन ऐसे करना होगा कि आपकी बॉड़ी फ्रोलेक्टिन और ऑक्षी टॉक्षिन हार्मन प्रोड्यूज करें जिसे बरेशच मेंदूद बनना इस्टार्ट हो सकें सुरू में हर दिन तीं बार 5 मिनिट के में 15-20 मिनट तक पंपिंग करना होगा ऐसा तब तक करना होगा जब तक दूदाना सुरू ना हो जाए इस लिए इस सारे प्रोसेस में पंपिंग बहुत जरूरी है इसलिए karışवबो अपना सकते हैं जो अपने सेक्स-वweg को और एक्साइट बनाना चाहते हैं या जो अपने सेक्स राव को प्रेश फिडिग करवाना चाहते हैं या ऐसे मदर अपना सकते हैं जो नी Burada को अदॉप्ट किये हैं और उसे अपना दूद बढाना जाते हैं तो हुफ़ली आपको ये वीडियो काफी पसंद आ होगा अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक जरूर कीजिए इससे में मौटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे कंटेंट बनाने का और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को स सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले सारी वीडियो की नोटिफेक्शन आपको मिलते रहे हैं अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए ना उसके आंसर जरूर दूंगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ तेंक्यू कर दो